है ऐसे हेां जलाद Enjoyables tire ho कृऌर है कि रिमिनल इस्टिकेशन हमारी चल रही है उस क्रिमिनल इम्वेस्टिकेशन में हम काम कर रहे हैं ऑसबिन इस्टीकेशन में जो चेन है उसको उमने को इस्टैबलिश किया है अगे अगर कोई ऐसी बात आती है तो जो भी उचितकारवाई है विचार भी मर्श करके वो की जाएगी पता है ना जहां से की लीक हुई वो हमने अरेस्ट कर लिया आखरी कड़ी वही है विचल डोज है पुरुत है क्योंकि एंचेन में है अभी जो हमादा हमारे पास जो नाम अचुके हैं US लोगों की अभी जो अभी बच हुए हैं अगर सभी कॉंट करें इंक्लूडिंग केंडिडेट्स जो रमेश से की लिये हैं तो करीब हमारे अठाट लोग और बस्तें टोटल अठासी गिरफतारिया इसमें होनी है अभी तक जो हमारी की जो लीक हुई थी उसके बारे में हमारी पूरी चेन कंप्लीट हो चुकी है बागी इंकम ने दस दिन का रिमांड लिया है इनसे पूस्ताच अभी जा लिए देखे मैंने काज वो डील हुई थी एक्च्वल जो ट्रांजेक्शन हुए कम कम हुए हैं पांच लाग अफजल से लेकर वह नी किसी से लेकर राजकुमान ने अफजल को दिये थे एक बार वीच लाग वह एडवांस के वहां रखे हुए थे चैलाग सतासी जार करीब वह जो रमेश के अकैडमी से वहां से फ्राफ्ट हुए थे अभी जो अमांट एक्ट्वल आमांट वह यही मिला है अभी तक मैंने बताया कि जो हमारी चेन है लीकेज की वह कंप्लीट हुई है अब इन से हम डिमांड लेकर पूस्ताच करेंगे और आगे कोई बात आएगी तो फिर आपको बताएगा अभी अभी उस बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है अभी इन से पूस्ताच की आपको मैंने बताया ना आपको अठारे लाग सतासी अजार रुपे करेंसी नोट है यह कैतल पूलिस नहीं तो किया है कैतल पूलिस की जो एसाइटी नहीं और डिस्टिक में कुछ दर्ज हुई है जैसे करनाल में हुई है पत्य है वो छोटी-छोटी चेन है और जो में जो लीख वाली जो चेंटी वह हमारी थी जो हमने कंप्लीट कर लिए जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था जो रमेश ने नरिंदर ने इनने बताया है कि जो काफी सारी जो भरतिया है जो कैसे एरफोर्स की होती है सब इंस्पेक्टर या कॉंस्टेबल लेवल की होती है इन सब में भी इन्होंने पहले सेटिंग की है और रमेश जो है जैसे कि पहले भी हमने ब्रीफिंग में बताया था यह सिटर्स भी प्रोवाइड कराते थे जो दूसरे की जगे बैठते थे इसके साथ-साथ यह आदार कार्ड भी जो फरजी बना देते थे मिक्सिंग करके क्ail को कराते दे में लोग काफी समय से नहीं और पैसा कमाने के लालच में इस परकार के काम में यह रिद्ग चाइगी तो मैं पहले पताया ता पांच अगस्त को फर ऊसी प्रकार जब अफजल को की मिल जाती है, अफजल की लेकर डेली एरपोर्ट पर आता है, वहाँ पर ये तीन व्यक्ति मिलते हैं, एक तो राजकुमार, एक वेद परकाश, एक राजकुमार रिवाडी का, ये तीनों व्यक्ति मिलते हैं, सबसे पहले ये तीनों व्यक्ति गुडगाओं लुटेल में कहीं रुखने के लिए चला जाता है फिर आपने बाई से मिलने पानी पताय के वहाँ पर कुल दीब भी आता है राजकुमार वहां पहुंचता है अपने भाई कुलदीप को योजनार नुसार वो की पकड़ा देता है फिर उस की को लेकर छे तारिक को कुलदीप उस की को लेकर अपने यहां कंडा केड़ी वहां पे अपने गाहों में पहुंच जाता है जैसा कि इनकी पहले से डील हुई थी नरिंदर से नरिंदर कुछ लोगों के साथ वहाँ पर पहुंसता है की लेने के लिए उससे पहले एक और मीटिंग हुई थी जो मैं बता दूँ चार तारीक को चार तारीक को ओमकार होटल में एक मीटिंग होती है जिसमें नरिंदर की साइट से नरिंदर, सोनू, नवीन, संजे, रादे के कुछ कंडिरेट्स थे उदर रमेश, रमेश कुडाना, अशोक कुडाना, प्रदीब ये सारी लोग टोटल कुल मिलाके 11 लोग ओमकार होटल हिसार में मिलते हैं जिनको ये मतलब ये होता है कि हमें की मिलेगी और कैसे कैसे इसको आगे कंडिरेट्स को देना है तो इनकी ये मीटिंग हो चुकी थी, दो तारी को वो मीटिंग हो चुकी थी, पांच को इनको की मिल जाती है छह को कुल्दीब को मिलती है कुल्दीब से ये गाउं में आ जाते हैं उस टाइम पर नरिंदर नजीर जो व्यक्ति है राजकुमार नजीर को जानता था पहले नजीर नहीं राजकुमार को अफजल से मिलवाया था कि रादे का है जीन का वेख प्रकास रिटॉली गाहों का है तो तक कितने गिरफ्तार हो हैं अभी तक इसमें हमारे 28 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं और 28 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं जिनसे तीस फोन चार गाड़ी अठारे लाग सतासी अजार रुपे दो खाली चेक लैप्टॉप कंप्यूटर सी पी यू रंगीन प्रिंटर चार सी पी यू तता अन्य डॉकुमेंट्स पी कवर किये जा चुके हैं है जो हमारे अभी अड़ी अरेश्ट होचुआ है जितिंदर अरेश्ट होचुका है जो मुझफफर कहने वह अभी अरेश्ट नहीं हूआ है और जो अफ्जल यह पालए उसके लिए ड्याओब एक चाधनी ट्वाटम चापे मारी की जा रहे हैं जो अभी तक की जांच में आया है जितिंदर सिल्की लीक हुई है जहां से यह उरीजन स्टार्ट हुआ है राकेश को हमने अरेस्ट किया है उसकी भी भूमिका अभी तक संदिग्द है उसको और वेरिफाइग किया जाएगा इसमा अदरे में क्या पुली साथ नरेंदर नवीन नरेंदर निहाल और दो वेक्ति और होते हैं जो जिनसे वह 20 लाग का एडवांस उसने लिया होता है नरेंदर ने की देने के लिए तो इनकी बात होती है कि उसको साथ तारीक के जो मौनिंग और इवनिंग के पेपर की कि कि वो रख़ा लेता है वो कहता है कि घीक निकलेगी आज की साथ तरिकी तो पर बाकी की मतलब उसके बाद पेपर के बाद वो देडेंगे और उसका जो भी एडवांस हो बाद में कर लेंगे तो 20 लाग अड IPO का स्था फिरी होता है ती लेकर स्के बाद अडो इसके कुट के खास कंड़िट्ड्स होते हैं जिनको इसने पहले CISF या किसी सब इंस्पेक्टर वरती में करवाने के लिए प्रॉमिस किया होता है जिसके पैसे इसने लिये थे बट वो करवा नहीं पाया था उनको गाड़ी में बिठा कर ये कैथल की तरफ आता है उस टाइम पर ये रमेश के टच में होता है इनकी जो बातचीत हुई होती है उसमें प्लैनिंग ये होती है कि ये बाला जी अकैडमी जो रमेश चलाता है वहाँ पर सारे कैंडिट्स इखटा होंगे और वहाँ पर ये नरेंद उस पेपर को पढ़वा देगा और कैंडिट्स फिर जाकि अपना चले जाएंगे पेपर कर लेंगे और जो बाला प्लैख गाओं वहाँ पर एक मुर्गी फार में वहाँ पर सेफ जगए वहाँ पर सभी लोग एकटा होंगे और वहाँ पर यह जो की है डिस्टिब्यूट कर दी जाएगी तो सभी को वह लोकेशन पाई गाओं वहां की दे जेते हैं तो जो सभी व्यक्ति हैं वह पाई गा सारे वहां से तितर बितर हो जाते हैं अब तितर बितर हो जाते हैं तो यह वापस भाग के रमेश वापस आ जाता है नरेंदर भी वहां से वापस आ जाता है फिर इसके पास नरेंदर के पास फून आने लगते हैं की के लिए रमेश के और इन लोगों के रहा नरेंदर के दो जो candidates होते हैं उनको वो ले जाके 7-11 hotel में ले जाता है वहाँ पर उनको की WhatsApp पर फोटो खीच लेते हैं उनको की note करवाता है और उनको एक hotel room में stake करा देता है उसके बाद इसके पास और लोग के phone आते हैं रमेश के भी phone आते हैं तो उनको बता देता है कि भई जो hotel में इसमें रुकवे हुए उनके पास पूरी की है आप वहाँ से ले लो वहाँ से फिर रमेश जाके की प्राप्त करता है जो answers थे उनको एक paper पे अपने handwriting में लिखता है जो viral हुए थे इस प्रकार से फिर वो सारी की की रमेश के पास आ जाती है रमेश अपनी की जो भी candidate जिनसे इनका टाइब होता है दस से पंद्रह लाग में जितने में भी उनको आगे message कर देता है forward कर देता है उससे पहले रमेश ने सभी को एक दिन पहले और अलग अलग टाइम पर उनको वाइस message भेजा हुआ होता है कि आपको की मिल जाएगी और इतने बज़े यह सब यह उस टाइप की बात उसने सभी को एक audio message भेजा होता है तो इस प्रकार से वो की सभी अल्ली मॉर्निंग तक लगवक साड़े चार विज तक इसने की वो सभी को भेजी है तो वो भेजता रहा है जैसे जैसे और जैसे जैसे उसकी जो भी बात हुई है उसके बाद हमारे जो शुरूब संदीब नवीन और गौतम इसमें से दो मीडियेटर होता है एक भान सिंग होता है भान सिंग के थूरू वो इनको मिलती है उनकी बात इन सभी की बात रमेश रखती होती है जो पुलिस को जो क्लू मिला था जो गाड़ी पकड़ी थी वो इन तीन लोगों की पकड़ी थी इन से फिर हमें वो बान सिंग का फिर इनी से हमें रमेश का और रमेश से नरेंदर का नरेंदर से कुलदीब का कुलदीब से राजकुमार राजकुमार से अवजल अवजल से की नीचे पहुंचती है और यह spread होती है इसमें अब जैसे कई बिंदुएं जैसे रमेश एक main point सा जहां से कई लोगों को candidates को की गई ऐसे ही और भी वक्ति है एक रादे है नवीन माजरा है इसको यह की दे के आता है नरिदर एक copy अलग से तो नवीन के भी बहुत सारे candidates है रमेश कोडाना है उसके बहुत सारे candidates है आगे वेद प्रकास और राजकुमार जो साथ में flight में जो मिलने भी गएते है अफजल से पहले लिगी लेते हैं उनसे भी आगे कि कितनी जए गई है उसका अभी कोई हमें आइडिया नहीं है तो इस प्रकार से यह की spread होती है जो डील थी पहले छह लाग में आगे जो उन में बीच में हुई वह साथ लाग में फिर आगे वह एक करोड में फिर जो राजकुमार एक करोड में इनको भी देता है वेद प्रकास को एक करोड में इधर नरिंदर के लिए भी देता है थुरू कुलदीप और इनकी एक करोड में फिर नरिंदर 10 लाग पर केंड़ेट के साथ से रहमेश को देता है रहमेश 12-18 जितने में भी बात होती है और केंड़ेट के साथ से और आगे देता है इस प्रकार से यह पूरा चेन ओफ इवेंट् फैरली और सब जगेता ये काफी लोग तक जो कैंडिडेट्स तक ये पहुंची है जैसा कि आप लोग को पता है जो हर्याना पुलिस कॉंस्टेबल मेल जो भरती परिक्षा लीक हुई थी उसमें हमारी 433 नंबर एफ आयार जो सिटी थाने में दर्ज है उसकी साइटी जांच को DSP और अन्य लोग की एक टीम है जिसमें हमने पहले भी आपको ब्रीफिंग दी थी कि कैसे की लीक हुई कहां से और हम जो हमारी चेन थी वो राजकुमार तक पहुंची थी आज मैं आपको जो स्टार्टिंग है जहां से ये लीक हुई और कैसे ये नीचे तक पहुंची उस बारे में क्रम अनुसार आपको बताऊंगा जो हमारी जाच में अभी तक आया है इस रिक्रूट्मेंट का जो कॉंट्रेक्ट था जम्मू के एक कंपनी के पास था जिसके पास जिम्मेदारी थी इसके पेपर सेटिंग की और प्रिंटिंग की वहां पर जो जितिंदर प्रिंटिंग सेक्शन में काम करता है जो भी इनका प्रोसीजर रहा उसके बाद इनकी जो की फॉर्म हुई कोशन पेपर इनका फॉर्म हुआ वो राकेश कुमार ने एक pen drive थी जो प्रिंटिंग के लिए उसमें रखी थी वो जितिंदर के हाथ लगी जितिंदर ने उसमें प्रिंट आउट उसको निकाल लिया और दो अगस्त को यह 31 जुलाई को जितिंदर के हाथ लगी थी जो अभी तक हमारी जाँच में आया और दो गस्त को उसमें उसका प्रिंट आउट निकाल के जिसमें चारो सेट थे और उनकी अंसर की थी प्रिंट आउट निकाल के उसकी hard copy अपने पास घर में वहीं जम्मू में रख लिए अब जो जितिंदर है उसका वो लगातार टच में था इक व्यक्ति के जिसका नाम है मुझफर अहमद खान भी इसी कंपनी में पहले कारे करता था उसको एक तेर साल पहले निकाल दिया गया था और वह लगातार जितिंदर के टच में था वह पूसता रहता था कि क्या कौन सी भरती प्रक्रिया या कुछ भी चल रही है तो वह उसके जरीए उसको पता चल गया कि हर्याणा की यह बरती प्रक्रिया है इसके लिए यह कंपनी काम कर रही है तो उससे उसकी बात हुई उसने जितिंदर को लालज दिया तो जितिंदर और उनकी जो सेटिंग हुई उसमें ये रहा कि हम एक पेपर डेड़ लाग पर पेपर के हिसाब से वो उसको देगा यानि कि कुल 6 लाग रुपे में जितिंदर मुझफर एहमत खान को वो पेपर्स जैसा कि तैग हुआ था दो अगस्त को उसने हाड कॉपी बनाकर अपने घर पर रख ली थी उसके बाद जो इनकी टीम थी पेपर कराने के लिए ये चंडीगर जो भी है इनकी जो भी प्रसीजर्स थे उनको फुल्फिल करने के लिए खुद जितिंदर भी इधर आ गया था उसके बाद मुझफर एहमद खान का इसको फोन आता है के पेपर के लिए तो ये इसको बता देता है और अपने घर पे उसको बता देता है कि घर से वो ले जाए वहां से मुझफर एहमद खान उसकी और जो पेपर से उनको ले जाता है उसके बाद चुकि मुझफर एमद खान का कोई कॉंटेक्ट नहीं था अगे हर्याना में किस प्रकार से इसकी को जो कंडिरेट से उनको बेचा जाए या पहुचाया जाए वो अपने एक जानकार है एजाज उससे टच में आता है उसको बोलता है और एजाज जो है एजाज ए अफजल वही व्यक्ति है जिसको नजीर ने राजकुमार से मिलवाया था नजीर जो हम पहले गिरफ्तार कर चुके हैं नजीर और जो राजकुमार हैं पहले से एक दूसरे को जानते हैं क्योंकि राजकुमार पहले रोतक में एक अकैडमी चलाता था जिसमें वो जो पहुचाते थे नजीर के जरिये और अफजल भी युनिवर्स्टी में काम करता था और उसका खुद का भी एक बीएट कॉलेज था तो यह सभी पहले से एक दूसरे को जानते थे तो जब यह पेपर लीक की योजना जब बनी तो अफजल ने दुबारा से राजकुमार को कॉं प्रकार एमद खान ने वो की एजाज को दी उसी वक्त वहाँ पर अफजल आ गया और उसने वो की अफजल को पकड़ा दी इनकी जो डील हुई थी अफजल की और एजाज की ये साट लाग रुपे में हुई थी इनका ये था कि हम जो भी एफजल ने कहा कि मैं आगे बेज दूंगा साट लाग रुपे मैं दूंगा और वो 50-50 शाट लाग रुपे आएंगे 50-50 बाट लेंगे इस परकार की इनकी बातचीत हुई थी उसके बाद अफजल उसकी को लेकर पांच तारीक को जम्मू से फ्लाइट पकड़कर डेली आ जाता है डेली आकर और वो की पांच अगस्त की शाम को राजकुमार वहां पर आता है और वो उसको दे देता है इससे पहले की थोड़ी सी बात है जो मैं जाएगी जब इनको कंफर्म हो गया एक दो तारीक के आसपास के हां की वाकई में हमारे पास आ जाएगी तो इन्होंने ये बात अजाज फिर अफजल अफजल से राजकुमार तक ये बात पहुंच गी राजकुमार का जो भाई है कुल्दीप कुल्दीप था नरेंदर के इस है इस ही कर में इनकी दो अगस्त को कि यह पूरी प्लानिंग कर रहे थे दो अगस्त को इनकी एक मीटिंग होती है फरीदाबाद में फरीदाबाद में रॉयल हंडी में एक मीटिंग होती है जिसमें राजकुमार, कुल्दीप, नरिंदर और निहाल चार व्यक्ति होते हैं वहाँ पर ये क्योंकि कुल्दीप नरिंदर को बताया होता है कि की मिल जाएगी और एक करोड में इनकी जो डील हो रही होती है तो वो मिलने के बई कहां से मिलेगी, कैसे मिलेगी ये डिसकेशन करने के लिए राजकुमार के पास दो तारीख को वहाँ रॉल आंडी फरीदाबाद में जाते हैं वहाँ पर और राजकुमार को राजकुमार विश्वात दिलाता है कि हां की मिल जाएगी और उनको बताता है कि मुझे कश्मीर से जम्मु कश्मीर का कोई व्यक्ति है अफजल उसके तुरू मुझे की मिल जाएगी और उसी दो तारिक को राजकुमार फ्लाइट पकड़कर दो अन्य व् वेत प्रकाश और एक और राजकुमार है रिवाडी इन तीन व्यक्ति ये तीनों लोग फ्लाइट पकड़कर अफजल से मिनने के लिए जाते हैं